नमस्कार, खबर समय जगत में आपका स्वागत है, मैं हरसिता जोरी आए नज़र डालते हैं देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों पर खंडवा पहुचे अंदर राश्टे कुस्ती कोच कृपा संकर पटल ने बताया कि अब खेल नीती से होगा खिलाणियों का विकास, सासर ने पहली बार खिलाणियों से मांगे, सुझाव खेल में राजनीती से होगा खेलों को नुकसार, खेल यूबा कलियान विभाब को जिल कुस्टी के लिए और कुस्टी में राच और नैशनल तक जाकर जिले और प्रदेश का نाम रोशन कर रही है। मध्यप्रदेश की ही 40% बालिकाएं कुस्ती में आगे हैं और मध्यप्रदेश में कुस्ती के प्रती भागिदारी निभा रही हैं। साक्षी मले की गीता फोगाट बालिकाओं के लिए प्रेड़ना बन गई हैं। महिला कुस्ती ने पूरे देश में आज एक क्रांती ला दी है। अब हर माँ चाहती है कि मेरी बेटी भी गीता और बबीता बने। यह बात पत्रकारों से चर्चा के दौरान कुस्ती कोच अरजुन अबार्ड क्रपासंकर पटेल ने खंडवा आगमन पर पत्रकारों से चर्चा के दौरान कही। अंक मिलते हैं यह तो जब पता लगता है जब प्रमाड पत्रों की अपचारिकता ही कटगरे में खड़ी हो जाती है। युवाँ को खेलों के प्रती जागरुक करना होगा जिन खेलों में उनका केरियर बने और उनको चुन कर आगे बढ़ सके। उलम्पिक गेम में किन खेलों को प्रात्मिकता दी जा रही है उन खेलों के प्रती युवाँ को जागरुक होना पड़ेगा आज के खिलाडियों को सही दिशा देने की जरूरत है। अधिप्रदेश शासंद्वारा खेल बिभाग को दिये जाने के प्रशन पर कोच क्रपा संकर पटेल ने कहा कि जिला पंचायत को देना खेल बिभाग को बहुत गलत है। जो प्रतिभाबना खिलाडी है वे आगे आएं तब ही खेल आगे बढ़ेगा। मदप्रदेश सरकार ने पहली बार खिलाडियों की भी राए ली है कि खेलों को किस प्रकार आगे बढ़ाया जाए इसके लिए समीती भी बनाए जा रही है जिसमें मैं भी हूँ। खेल नीती पर दो मीटिंग हो चुकी है तीसरी मीटिंग होनी है खेल नीती पर जल्द ही अच्छे काम होंगे। खिलाडियों के लिए भारती रेलवे ने कुस्ती खिलाडियों के लिए जो प्रमोट किया है बहुत ही अच्छा प्रयास है रेलवे प्रशासन का यह प्रयास से ही आज देश भर के अच्छे पहलवान देश सहित विदेशों में अपना नाम रोशन कर रहे हैं यहां तक कि औलम्पिक में भी मैडल दिलाए हैं मदपरदेश सासन को भी डाक बैंक सहत अने विभागों में भी खेल कोटा रखना चाहिए जिससे खिलाडियों को सुनहरा अपसर मिलेगा और आगे बढ़ेंगे खेल नीती में हमने सासन से तीन प्रतीशत कोटा हर डिपार्टमेंट में किलाडियों के लिए हो इसकी बाद भी कही है चोटे से गाव सौनखेडी से निकले अंतराष्ट्री पहलवान मदपरदेश का खंडवा शहर जो अब तक दादाजी की नगरी और किशोर कुमार के नाम से जाना जाता है वहीं अब तो पहलवानों के नाम से भी जाना जाने लगा है इस छेत्र से जुड़े ऐसे भी महारती भी हैं जिनको आमिर खान जैसी फिल्म कलाकार भी गुरू मानते हैं जी हां हम बात कर रहे हैं खंडवा के सौनखेडी गाव निवासी क्रपाशंकर पटेल की एक छोटे से गाव से निकल कर पूरे खंडवा का नाम पहलवा स्पॉर्ट से संबानित भी हैं शुकरवार को पत्रकार से चर्चा के दौरान क्रपाशंकर ने कहा कि पहले अपनी बेटियों को जब कुस्ती में उतारा तो लोग तानिस्ट कसते थे लेकिन जब बेस्टेट और नैशनल खेलने लगी तो सब की मानसिक्ता ही बदल गई जह आगे आ रही हैं यह बात कुस्ती संग के सचिव रगुनात पांचरे ने कही वहीं खंडवा कुस्ती के वरिष्ट पहलबान मंगली आदब ने कहा कि युपती अपनी छमता पहचाने और बढ़ चड़ कर कुस्ती के छेतर में आगे आएं वहीं अपनी बात को आगे बढ़ अपने शरीर के लिए भी कम से कम एक घंटा तो अपने शरीर के लिए निकाल कर मेहनत तो करना चाहिए। अपने प्रशास सर्मा के साथ ब्यूरो चीफ दीपक चाबरे की रिपूर। देश प्रदेश से जुड़ी तमाम खबरों से रूबरू रहने के लिए देखते रहे खबर समय जगत।